Good Morning Students Yesterday we are discussed about the Peninsular Plateau River in India and Today we are discussed about the smallest river flowing in Peninsular Plateau कि Peninsular Plateau के अंदर च scoring हम ने जो discuss की थी वो main river थी आज हम जो discuss करेंगे Peninsular Plateau की जो smallest river है कुछ यह जो main rivers है smallest में भी उन ही को discuss करेंगे अगर हम इंडिया की बात करते है All Over India जिन रिवर्स की जो लंबाई है दो किलोमेटर या उससे ज़ादा है वो 10,356 इतनी रिवर्स है इंडिया के अंदर जिन की लंबाई जो है दो किलोमेटर या उससे ज़ादा है 10,356 रिवर्स बट इन में से कुछ small रिवर्स है जिन के बारे में हम discuss करेंगे पैनल सुर प्लैट्यूज की इनको भी हमने दो इससो में डिवाइड किया है तू पार्ट्स में डिवाइड के इनको फिर्स्ट इस फॉर वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है रिवर्स फ्लोइंग टू वर्ड इन दा अरेबियन सी अरेबियन सी के अंदर जो है ये जाके गिरती है जो वेस्ट की तरफ फ्लो करती है रिवर्स उनमें जो smallest river है उनके अंदर जो main river है सबसे पहले बात करते है साबरमती river साबरमती river जो है वो साबरमती आसरम के नाम से जो है famous है वहाँ पे flow करती है और इसी के साथ साथ जो है mahi river ये दोनों river जो है ये गुजरात के अंदर है आपको map में भी दिखाऊंगा कि कहा कहा पे ये river जो है flow करती है साबरमती और mahi ये दो river जो है ये गुजरात में flow करती है उसके बाद जो है हमारी next river है वेतरना river वेतरना river जो है टिमबक हिल्स है महारास्टर के अंदर महारास्टर जो गुजरात के next जो state है महारास्टर वहाँ पे टिमबक हिल्स है वहाँ पे वेतरना river जो है वहाँ से rise होती है और flow करती होई arabian sea के अंदर जाके गिर जाती है उसके बाद जो है next जो river है वो है काली नदी काली नदी जो है basically ये बैल गाओं के अंदर है बैल गाओं जो है ये करनाटका के अंदर है करनाटका के अंदर जो है बैल गाओं एक village है वहाँ से जो है काली नदी निकलती है राइज करती है और ये river जो है बैतियोई आगे जो है arabian sea के अंदर गिर जाती है नेक्स्ट जो रिवर है मांडवी और जुवारी गोवा के अंदर सिरफ ये दो ही रिवर है इसलिए ये दोनों कहीं बार पेपर्स के अंदर पूछी जाती है कि गोवा की जो रिवर्स है उनके नाम बताईए तो मांडवी और जुवारी दो रिवर्स है जो गोवा के अंदर जो है फ्लो करती है नेक्स्ट ये रिवर भी जो है अरेविंसी के अंदर जो है जाकी गिर जाती है नेक्स्ट जो है सरावती रिवर सरावती रिवर जो है सिमोगा डिस्टिक करनाटक के अंदर है वहां से राइज होती है और इसी के ओपर जो है इंडिया का सबसे उंचा जो वाटरफाल है वो पाय जाता है जोग वाटरफाल जोग जो वाटरफाल है इंडिया का सबसे उन्चा जो है वाटरफाल है जो सारावती रिवर के उपर पाय जाता है करनाठका के अंदर है यह सिमोगा डिस्टिक्स से जो है राइज होती है और अरेबियन सी के अंदर जाके ग निकलती है बरत पूजा जो है लोंगेस्ट रिवर इन केरला की जो है सबसे लंबी नदी है और परियार जो है सेकंड लोंगेस्ट रिवर है केरला की सेकर्ड लॉंगेस्ट रिवर इन केरला कि यह अन्नामलाइ allergic से निकलती है और वहां से फ्लो करते हैं यही अरेविन्सी के अंदर जाके जो है गिर जाती है अन्नामलाइ जो никогда है, यह बेसिकली केरला के अंदर है बिल्कुल लास्ट में जो सबसे सदरन पार्ट के अंदर जो लास्ट में हिल्स पाई जाती है वो अनमलाई हिल्स है अनाई मूडी जिसकी सबसे उंची जो है चोटी भी है जो हाइस्ट पीक है इसका अनमलाई हिल्स का अनाई मूडी है जो सबसे उंची पीक भी बोल देते है अनाई मूडी तो वहां से जो है बरत पूजा और पैरियार रिवर जो है फ्लो करते हुई अरेबिंसी के अंदर जाके गिर जाती है नेक्स्ट जो है हमारी पहले हम इसको मैप में देख लेते हैं कि कौन-कौन सी रिवर है ये हमारा जो है इंडिया का मैप है ये जो रिवर है साबर मती देन माही ये दोनो की दोनो जो है अरेबिंसी के अंदर जाके गिर जाती है साबर मती और माही नाम से जो है इनको थोड़ा देख लेना आप लोग उसके बाद नेक्स्ट जो है महारास्टर के अंदर वैतरना वैतरना जो रीवर है ये महारास्टर के अंदर पाई जाती है नेक्स्ट जो है मांडवी और जवारी ये दोनों की दोनों जो रीवर है ये गोवा के अंदर पाई जाती है नेक्स्ट जो रिवर है वो है सरावती जिसके ओपर जोग वाटरफाल है इंडिया का सबसे हाइस्ट जो वाटरफाल है वो जोग वाटरफाल सरावती रिवर पर एकरनाटा के अंदर और काली नदी काली नदी जो है वो बैल गाओं से जो है निकलती है और अरेबियन सी के अं दोनों की दोनों केरला की है, ये दोनों की दोनों करनाटक की है, ये दोनों की दोनों गोवा की है, ये जो है मारास्ट्रा की है, और ये नेक्स्ट जो है साबर मती और माही ये दोनों गुजराद की है, नेक्स्ट जब बात करते हम इस्ट फ्लोइंग रिवर इस्ट जो फ्लोइंग रिवर है ये बेसिकली जो आइन बेव बेंगोल बेंगोल के अंदर जो है बेव बेंगोल के अंदर जाके गिर जाती है ये इनके अंदर जो है फस्ट जो नदी है वो है स्वर्ण रेखा सबसे पुलुटिड रिवर भी है पुलुटिड रिवर है इंडिया उसके बाद आती है। ब्रम्री ब्रम्री रिवर ये भी बैसिकली जो है। फिल जो उडी साती हो और यह बंगाल की हाडी में जाके गिर जाती है। उसके बाद आती है Shaprishna और कावेरी के बीच से बैती है और दोनों की दोनों रीवर जो है ये अंदर परदेश के अंदर जाके गिर जाती है ये उडिसा ये जारखंड से निकलती है और वेस्ट बेंगोल से उत्ती हुई सिद्धी जो है बेव बेंगोल के अंदर चली जाती है उसके बाद है वेगई वे ये आपको मैप में दिखा देता हूँ ये जो रिवर है ये जारखंट से निकल के और ये पस्चिम बंगाल से होते हुई स्वर्ण रेखा रिवर बेफ बेंगोल के अंदर चली जाती है नेक्स्ट जो है ब्रमनी जो रिवर है ये भी उडिसा के अंदर फ्लो करती है ये भी ये रिवर भी जो है बेफ बेंगोल के अंदर गिर जाती है नेक्स्ट यहाँ पे जो है क्रिशना रिवर है और यहाँ पे कावेरी रिवर है इन दोनों रिवर्स के बीच में पैनार और पुलार दोनों की दोनों रिवर्स है अंदर प्रदेश के अंदर ये फ्लो करती है और ये भी अंत में जो है बेव बेंगोल के अंदर गिर जाती है नेक्स्ट जो है वे गई ये तमिलाडू के अंदर जो है फ्लो करती है ये रिव ये भी लास्ट में जो है बेव बंगोल के अंदर गिर जाती है ये कुछ smallest river थी peninsular plateau की वैसे ये इतनी important नहीं है बट कई बार papers के अंदर जो है पूछी जाती है इन में से कुछ भी कई बार सरावती river के ओपर जो waterfall है जो waterfall वो पूछा जाता है तो वो basically famous है और या फिर ये सुनरेखा river जो है ये भी famous है next जो हम पढ़ते है river regime river regime क्या होता है the pattern of flow of water in a river channel over a year is known as river regime river regime ये बताता है कि हमारी river channel जो है उसके अंदर flow कैसा है pattern क्या है flow of water का कि water जो है वो किस month के अंदर जो है throughout the year water जादा flow कर रहा है किसी भी एक river channel के अंदर pattern of flow of water कि pattern क्या है उसका flow करने का water का किसी भी river channel के अंदर throughout the year तो उसको हम बोल देते है river regime हिंदी में अगर बात करें तो किसी भी नदी के जल परवा का परती रूप मतलब कि उसका जल जो परवा कर रहा है वो किस पैटरन पर कर रहा है उसे को हम in river regime बोल देते हैं आपको बता देता हूँ माल लीजीये ये कोई एक graph है river regime कैसे दिखाया जाता है वो समझा देता हूँ इसके अंदर जो है नीचे जो मन्त दी होते है January, February, March, April, Mai, June, July, August, September, October नुवंबर और डिसम्बर इस तरीके से और इस साइड जो है डिस्चार्ज वाटर दिखाया जाता है डिस्चार्ज जो वाटर होता है किसी भी नदी का वो क्यू सेक्स के अंदर जो है दिखाया जाता है कि क्यू सेक्स क्यूबिक पर मेटर सेकंड की एक सेकंड के अंदर कितन जो है बेसिकली गंगा रिवर जो हमारी हिमाल्यास फ्लो रिवर है उनके अंदर स्नो जो मेल्ट होती है उससे पानी आता है या फिर रेनफाल का पानी होता है और पैनिंसुलर प्लेटो जो है उसके अंदर जो है बेसिकली जो रेनफाल का पानी होता है वही फ्लो करता है बाक जुलाई के अंदर जो है रेनफाल आने कारण इसका जो है पैटरन जो है वो बढ़ जाता है क्योंकि वाटर जो है बहुत ज्यादा फ्लो कर रहा है इसके अंदर क्योंकि बारिश का पानी भी हो गया और इसके साथ जो है इस मन्त के अंदर जुलाई अगत सितंबर तो ये ती है ओर दिर धर सितम्बर के बाद अक्तुबर नुवंबर और दिसंबर तक जू है यह बिलकुल कम हो जाता है। तो यह एर का एक ठुटूर ओट दी एयर का जो है पैट्रन दिखा रहा रहा है कि flow of water कैसा है कि किस महिने में ज़ो है ज़्यादा पानी flow कर रहा है अगर ज़्यादा कर रहा है तो peak उपपर चला जाएगा उसी मन्त के अंदर अगर नहीं कम कर रहा है तो बेसिकली जो है आम तोर पर ये ऐसे ही रहता है नीची हर रिवर का जो है बेसिकली जून जुलाई अगस्त और सेप्टमबर ये चार महिने होते है जिनके अंदर जो है इनका जो flow जो है वो peak पे होता है क्योंकि इन दिनों जो है इंडिया के अंदर rainfall होती है इसे के अंदर कुछ terms है वो बता देता हूँ इसका जो top होता है उसको peak बोल देते है और इसका जो ये वाला पार्ट होता है इसको बोलते है rising limb rising limb वो वाला पार्ट होता है जब water जो है उपर की तरफ जा रहा है जो हमारा जो पानी का जो flow है वो बढ़ता हुआ दिखा रहा है उसको हम rising limb बोल देते है पिक जो है बिलकुल टोप की जो टायों कि इसके बाद जो है बस लास्ट है वो इस hier रखा उसके बाद जो नीचे की graph के उसको बोल देते है hydrograph hydrograph is a graph showing the rate of flow of water इने drainage basin की एक drainage basin के अंदर जो है किसी भी water का जो है वो rate of flow जो दिखाते हैं उसको hydrograph बोल देते है hydrograph के द्वारा हम जो है rate of flow दिखाते है rate of flow of water किसी भी drainage basin का hydrograph is a graph showing the rate of flow of water is a drainage basin is also known as hydrograph basically यह जो होता है इसको हम hydrograph ही बोलते हैं इसी से हम basically flow of water देख सकते हैं किसी भी river का कि किस month के अंदर कम हुआ है किस month के अंदर जादा हुआ है और हमारी book के अंदर इन से अलग कुछ example दिए है कि जो river regime है वो किस परकार से किस month के अंदर कम होता है किस river को और किस month के अंदर जादा होता है जैसे गंगा river का example दिए है कि गंगा river के अंदर जनवरी में जो है सबसे कम होता है और जुलाई अगस्त में सबसे ज़ादा जो है water flow करता है इसके अंदर ऐसे ही गोदावरी और हिमालियन रिवर भी दे रखा है एक दो एक्जम्पल और पैनिन्सूलर रिवर का भी एक दो एक्जम्पल जो है दिया होगा है बुक में वो आप लोग अपने आप रीड कर लेना कि किस मंत के अंदर जो है रिवर ज्यादा फ्लो करता है पानी रिवर के अंदर किस मंत में जो है वो कम फ्लो करता है रिवर के अंदर पानी तो एक जम्पल है बेसिकली समझने वाली बात ये कि रिवर रिजीम क्या है दि पैटरन ओ फ्लो फ्लो फ वाटर इन्हें river channel की flow की pattern क्या है किसी भी river के अंदर flow of water का कि किस month में अंदर ज्यादा होते है flow किस month के अंदर कम होता है बस यही जो है basically समझने वारी बात यही है इसके अंदर next जो हमारा है वो है usability of water या usability of river river के अंदर जो पानी है उसको हम कहा कहा पे use कर सकते हैं basically first is for irrigation irrigation में सिचाई के लिए हम लोग जो basically इसको use कर सकते हैं नदियों में जो हमने canal system निकालके जैसे इंदर गांदी canal है उन से जो हमने agriculture करना start कर दिया है तो river से हम जो है irrigation में भी use कर सकते है hydro electricity जैसे बाखडा डैम है उसका पानी जो है irrigation में भी use करते है hydro electricity बनाते है बिजली बनाने के लिए भी जो है river का पानी use किया जाता है डैम बना के वहाँ पे रोक के पानी को फिर हम electricity बना सकते है third is for waterways जल मार के तोर पे भी जो है नदियों का पानी जो है use किया जाता है एक स्थान से दूसरे स्थान पे स्मान को लेके आना और लेके जाने के लिए इसको use किया जाता है यह हमारा basically usability of rivers है कि कहां कहां पे हम इसको use कर सकते है next why are you river polluted कि river के जो है polluted होने के reasons क्या है first is for river waste sorry industry based disposed industries का जो waste is है उसको disposed जो हम लोग river के अंदर कर देते है जैसे कानपूर है कानपूर के अंदर जो गंगा river flow करती है उसके अंदर जो है basically सारा कूडा करकट जो industries का वो डाल दिये जता है ऐसे ही दिल्ली के अंदर यमना river जो flow करती है तो जितना भी कूरा करकट होता है या industries का जो waste होता है तो वो सारे का सारा जो है इनी rivers के अंदर flow कर दिये जाता है जिसके कान जो हमारी rivers polluted होती जा रही है next for large scale of bathing जैसे बहुत सारी population जो है rivers के अंदर एक दम सनान करती है उसके कान भी river जो है वो polluted होती जा रही है जैसे आपने देखो होगा कि हरीद्वार के अंदर जो मेला लगता है जैसे लोग जो है दरम के नाम पे वहाँ पे जाते हैं और बहुत सारे लोग जो population कई लॉखों में होती है pollution free कि river का हम pollution free कैसे कर सकते है हमने इंडियन गवर्मिट ने जो है बेसिकली एक plan चलाया था गंगा action plan इसके अंदर क्या था कि उमाबार्ती जो है बेसिकली इसकी minister बनाई गी थी कि गंगा जो है बिल्कुल साफ करेंगे काफी पैसा जो है इस पर खर्च भी किया गया है बट वो हो नहीं पाया अब जो है during the period अब जाके वो गंगा जो है वो अपने आप ही automatic साफ हुई है coronavirus के काण जो lockdown हुआ है उसकी वज़े से बेसिकली गंगा अपने आप ही साफ हुई है लेकिन पैसा बहुत खर्च किया गया है गंगा को साफ करने के लिए तो आप लोग जो है बेसिकली रीड कर सकते हैं गंगा एक्शन प्लैन और next for campaigning the cleaning दी यमना at दिल्ली कि एक campaigning चलाया गया था कि यमना जो है वो दिल्ली में बिल्कुल साफ की जाएगी बट ऐसा हो नहीं पाया ये भी जो है अब lockdown period के दोरान ही सारी rivers जो है वो बिल्कुल clean हुई है उससे पहले कभी भी नहीं देखी गई कि ये rivers जो है clean हुई हो तो ये जो है कुछ companioning थे गंगा को साफ करने का यमना को साफ करने का दिल्ली के अंदर चलाए गई थे तो इन plans के द्वारा जो है गंगा rivers को जो है pollution free करने की सोची गई थी thank you to all of you आपका जो homework है to read chapter third complete आप जो है पूरा chapter complete जो है read करना है आपको कल जो हम इसके basically question answer करेंगे thank you to all of you